नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों 50 प्रश्न लेकर आए हैं और आपको सही करना है केवल और केवल 20 प्रश्न। एग्जाम में बार बार आने वाले ये क्वेश्चन है, कई बार पूछे जा चुके हैं, तो इनको अच्छे से याद कर लीजिए। करते इस वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, चौदह वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखाने में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम करने देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है? तो आप किसी भी खतरनाक जगह पर चौदह साल से कम उम्र के बच्चों से काम नहीं करा सकते। यदि आप काम कराते हैं तो आप उनके किस मौलिक अधिकार का हनन कर रहे हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, उससे आपका हनन हो रहा है शोषण के विरुद्ध अधिकार। ऑप्शन नंबर बी, शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, किसने लोहागढ़ या लोहगढ़ नामक मजबूत किला बनवाया था? तो लोहगढ़ किला या लोहागढ़ किला यदि आपको आ जाए तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा Banda Bahadur. Option number C, Veer Banda Bairagi या बंदा बहादुर। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष उपबंधों का प्रावधान किया गया है? तो नागालैंड राज्य के विशेष उपबंधों का प्रावधान किया गया अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर का में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है किसके द्वारा? तो भारत के उपराष्ट्रपति को जो चुना जाता है, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। ऑप्शन नंबर सी, संसद के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा भारत के उपराष्ट्रपति की बात हो रही है, को चुना जाता है। दो देशों के बीच वस्तु विनिमय को क्या कहा जाता है? तो दो देशों के बीच वस्तु विनिमय को व्यापार परिणाम कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी, व्यापार परिणाम राइट आंसर है प्रश्न के लिए। राजा राममोहन राय और डेविड हेयर निम्नलिखित में निम्नलिखित में से किससे जुड़े हुए हैं? तो राजा राम मोहन राय और डेविड हेयर ने हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर सी इस हिंदू कॉलेज से जुड़े हुए हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, हिंदू कॉलेज। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे कुछ विच, विच, कुछ विचारकों ने प्रच्छन्न बौद्ध की संज्ञा दी? बताइए, प्रच्छन्न बौद्ध। तो याद रखिएगा, प्रच्छन्न बौद्ध की जो संज्ञा दी है ये दी गई थी शंकराचार्य जी को। ऑप्शन नंबर बी, शंकराचार्य जी को प्रच्छन्न बौद्ध की संज्ञा दी गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहला जो विभाजन हुआ था, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सात में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहला विभाजन। गरम दल और नरम दल में बट गया था, आपको याद होगा। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है? तो राष्ट्रपति यदि उसके पास कोई भी धन विधेयक आए तो उसको पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है। ऑप्शन नंबर सी, यदि राष्ट्रपति के पास धन विधेयक आए तो उसको लौटा नहीं सकता पुनर्विचार के लिए, याद रखिएगा। औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? औद्योगिक क्रांति सबसे पहले किस देश में हुई थी? तो सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई थी आपकी इंग्लैंड में। ऑप्शन नंबर सी, इंग्लैंड यहां पर राइट आंसर हो जाएगा सबसे पहले औद्योगिक क्रांति के लिए। हिमालय काटकर एवं बहकर आने वाली नदियां बताइए। <clears throat> तो हिमालय के परे वाली नदियां, मतलब उस तरफ से इस तरफ आती हैं, वो हैं ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदी। ऑप्शन नंबर बी पढ़िए, ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदी राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। भारत में खनिज के तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो भारत के अंदर खनिज तेल के भंडार मुख्यतः पाए जाते हैं अवसादी चट्टानों के अंदर। ऑप्शन नंबर बी अवसादी चट्टान, यहां पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी होती है उसको बांगर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी बांगर कहा जाता है पुरानी जलोढ़ मिट्टी को, और नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए में खादर लिखा है, ये नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र जहां पर मिलती हैं उसके बाद एक नदी बन जाती है, उसको कहा जाता है मेघना। ऑप्शन नंबर सी मेघना राइट आंसर हो जाएगा, गंगा ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा। शर्करा फैक्ट्रियों की अधिकतम संख्या कहां पर है? तो शक्कर की अधिकतम जो फैक्ट्रियां हैं, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में है। Option number A UP, Uttar Pradesh बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए थे? तो यदि आप भारतीय संविधान में देखेंगे तो जो मूल कर्तव्य हैं 1976 में समाविष्ट किए गए थे। ऑप्शन नंबर डी 1976 बिल्कुल सही आंसर है इस प्रश्न के लिए। वित्त आयोग का गठन किया जाता है कितनी अवधि के लिए? तो जो वित्त आयोग है उसका जो गठन किया जाता है पांच वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी पांच वर्ष की अवधि के लिए वित्त आयोग का गठन होता है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, किस पुर्तगाली गवर्नर ने नीले पानी की नीति अपनाई? कौन सा पुर्तगाली गवर्नर था जिसने नीले पानी की नीति अपनाई? मतलब समुद्र के किनारे किनारे वाले जो एरिया है उस पर कब्जा किया। तो राइट आंसर हो जाएगा अल्फ Francisco de Almeida. Francisco de Almeida ने नीले पानी की नीति को अपनाया था। Option number A Francisco de Almeida right answer है। महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? तो महाराष्ट्र में जो भक्ति संप्रदाय फैला था ये संत ज्ञानेश्वर जी, ऑप्शन नंबर बी की शिक्षाओं के द्वारा फैला था। ऑप्शन नंबर बी संत ज्ञानेश्वर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। विजयनगर का अपनी स्थापना से लेकर पतन तक किस राज्य के साथ संघर्ष चलता रहा? तो विजयनगर का अपनी स्थापना से लेकर पतन तक जो संघर्ष चलता रहा बहमनी राज्य के साथ चलता रहा। ऑप्शन नंबर सी बहमनी राज्य राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया ली गई है अमेरिका के संविधान से।
ली गई है। ऑप्शन नंबर ए अमेरिका का संविधान प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बच्चों का लिंग मुख्य रूप से निर्भर करता है किस पर? तो बच्चों का जो लिंग है वो मुख्य रूप से पिता पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए पिता पर मुख्य रूप से निर्भर करता है बच्चों का लिंग, राइट आंसर हो जाएगा। सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो सबसे पहले जो जीवाणु का पता लगाया था ल्यूवेन हॉक ने लगाया था। ऑप्शन नंबर बी ल्यूवेन हॉक ने सबसे पहले जीवाणु का पता लगाया था, राइट आंसर हो जाएगा। नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को क्या कहा जाता है? तो नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को शैवाल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी शैवाल राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार gk gs के mcq question answer बनाए हैं। दस हजार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो mcq के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर pdf है और pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर pdf मिल जाएगी। pdf जो है आपकी वो तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपये में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले, बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपये में आपको दस हजार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको pdf को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है।
जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है, मतलब हल्का महसूस होता है। तो यह ह्रास कितना होगा, कितना कम होगा? तो याद रखना विस्थापित पानी के भार के बराबर, जितना वो पानी विस्थापित करेगा उतना ही वो हल्का महसूस होगा। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, विस्थापित पानी के भार के बराबर राइट आंसर है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो नाव यदि नदी में है और वो समुद्र में प्रवेश करेगी तो वह थोड़ा ऊपर उड़ जाएगी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, थोड़ा ऊपर उड़ जाएगी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि डायनेमो परिवर्तित करता है किसको किसमें? तो डायनेमो जो है आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। ऑप्शन नंबर सी, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा डायनेमो। जब गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, इसका क्या कारण है? तो एकदम से गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर यदि आप छिड़कोगे तो अचानक ही गिलास संकुचित हो जाता है, इसलिए वो चटक जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, एकदम से अचानक गिलास संकुचित हो जाता है।
मिट्टी के घड़े में निम्नलिखित में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? तो मिट्टी के घड़े में जो जल ठंडा रहता है, राइट आंसर हो जाएगा वाष्पीकरण के कारण। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, वाष्पीकरण के कारण राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। यदि किसी स्थान के तापमान में अचानक वृद्धि होती है तो आपेक्षिक आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो तापमान यदि बढ़ेगा तो आपेक्षिक आर्द्रता घट जाएगी। ऑप्शन नंबर बी, आपेक्षिक आर्द्रता घट जाएगी, राइट आंसर हो जाएगा। प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकता है क्योंकि वायु दाब में क्या होगा, वृद्धि कैसी रहेगी? तो प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकेगा क्योंकि वायु दाब में वृद्धि क्वथनांक को भी बढ़ा देती है। ऑप्शन नंबर डी, क्वथनांक को बढ़ा देगी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेत्रदान में आंख के किस भाग को दान किया जाता है? तो नेत्रदान में आंख के कॉर्निया को दान किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी, नेत्रदान में आंख का जो कॉर्निया होता है उसको दान किया जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। न्यूरॉन किसकी इकाई है? तो न्यूरॉन आपकी जो है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तंत्रिका ऊतक की इकाई है न्यूरॉन। ऑप्शन नंबर ए, तंत्रिका ऊतक की इकाई है न्यूरॉन। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। विटामिन के की कमी से, विटामिन के की कमी के कारण हो सकता है आपको इनमें से क्या? तो यदि आपके शरीर में विटामिन के की कमी हो जाएगी तो शल्य क्रिया के उपरांत रक्तस्राव हो जाएगा, सर्जरी के उपरांत, मतलब खून का थक्का आसानी से नहीं जमता। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा यदि आपके में विटामिन के की कमी है। लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर कैसा दिखाई देगा? तो लाल कांच को यदि आप बहुत अधिक ताप पर गर्म करोगे तो वो हरे कलर का दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर ए हरे कलर का दिखाई देगा। डायप्टर किसकी इकाई है? तो डायप्टर जो आपकी इकाई है वो लेंस की क्षमता की इकाई है। ऑप्शन नंबर ए लेंस की क्षमता की इकाई है डायप्टर। ऑप्शन नंबर ए यहां पर dioptre, option number A right answer है। डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? तो डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार फ़ारेनहाइट ने किया था। Option number A Fahrenheit right answer हो जाएगा। तारों के मध्य दूरी मापने वाली इकाई बताइए। तो तारों के मध्य दूरी मापने वाली इकाई है आपकी प्रकाश वर्ष। ऑप्शन नंबर सी प्रकाश वर्ष बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रकाश वर्ष क्या है? तो प्रकाश वर्ष है एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा तय किया गया फासला या तय की गई दूरी। एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा तय की गई दूरी। एक प्रकाश वर्ष कितनी, कितने किलोमीटर के बराबर होता है? तो एक प्रकाश वर्ष होता है आपका नौ दशमलव चार छह गुणा दस के ऊपर बारह किलोमीटर के बराबर, इतना बड़ा होता है एक प्रकाश वर्ष। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। किसी तत्वों के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करेगा? तो किसी भी तत्वों के रासायनिक गुण उसके इलेक्ट्रॉनों की संख्या तय करेगी। ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉनों की संख्या।
तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है कैसे? तो तत्वों की प्रकृति को क्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण के द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। Option number D, chronic electronic विन्यासीकरण के द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन राइट आंसर हो जाएगा, ये आपका ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी, ज्योति फ्लक्स राइट आंसर हो जाएगा ल्यूमेन के लिए। गतिमान वस्तु में क्या होती है, कौन सी ऊर्जा होगी? तो गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होगी। ऑप्शन नंबर सी, गतिज ऊर्जा होगी गतिमान वस्तु में। प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम किसने मापा था? तो प्रकाश की चाल को सबसे पहले रोमर ने मापा था। ऑप्शन नंबर ए पढ़िए, सबसे पहले रोमर ने मापा था। घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? तो घड़ी में चाबी देने पर आपकी स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। ऑप्शन नंबर सी स्थितिज ऊर्जा राइट आंसर है। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? तो लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तो अधिक मालूम पड़ेगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो किस तरफ, तो लिफ्ट यदि त्वरण के साथ नीचे जा रही हो तो व्यक्ति को भार कम महसूस होगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। सभी गैसें शून्य आयतन घेरेंगी जब तापक्रम क्या होगा? तो सभी गैसें शून्य आयतन आयतन घेरेगी यदि तापमान पहुंच जाए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो शून्य आयतन घेरेगी, ऑप्शन नंबर डी। और आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, कमेंट करके बताना है कि परम ताप का मान कितना होता है। आपको इस प्रश्न का आंसर कमेंट करेंगे आप कमेंट बॉक्स में कि जो परम ताप होता है उसका मान कितना होता है। मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, जीरो डिग्री सेल्सियस या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। क्या आपको टेस्ट अच्छा लगा? क्या आप रोज ऐसे ही छोटे छोटे टेस्ट चाहते हैं? हमें कमेंट करके बताइए। पीडीएफ के लिए नीचे दिए नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।